क्या विदेशों में जाकर भारत के बारे में ये सब कुछ कहना ये नहीं दिखाता कि rahul gandhi बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं? संजय मिश्रा भदोही उत्तर प्रदेश से सवाल पूछ रहे हैं, rahul gandhi खुद पगड़ी पहनकर घूमते हैं और पगड़ी पर नफरत का एजेंडा खड़ा कर रहे हैं। आखिर ये मोहब्बत की दुकान में नफरत का सामान क्यों बिक रहा है? जवाब दीजिए। और मैं तस्वीरें Vivek Shrivastava जी आपको दिखा देती हूँ, rahul gandhi खुद पगड़ी पहनकर घूम रहे हैं और अगर वो पगड़ी पहनकर घूम रहे हैं तो डर कौन रहा है?
नहीं, बिल्कुल आपकी बात सही है, मेरी बात सुनिए। नहीं नहीं, कोई नहीं डर रहा।
पगड़ी पहनने से कौन रोक रहा है?
नहीं नहीं, वो तो सिर्फ उस लड़के से बात कर रहे थे, सरदार लड़का था, बता रहे थे कि इंडिया अलायंस कांग्रेस पार्टी मेहनत कर रही है कि कभी भी वो दिन ना आए जब ये संघ के लोग और ये बीजेपी वो स्थिति ले आए कि माइनॉरिटीज की स्थिति खराब हो
इसलिए उसको डरा दिया।
उन्होंने ऐसा, उन्होंने ऐसा नहीं कहा कि आगे जाके, उन्होंने कहा अब भारत में जो
जाए। वो तो सिर्फ यही कह रहे थे, वो यही कह रहे थे। हाँ।
कुछ भी नहीं कहा।
हाल है। रतन शारदा जी, क्या rahul gandhi के शब्दों को अब एक तरह से डिफेंस दिया जा रहा है? जो उन्होंने कहा नहीं वो उनके मुंह में डाला जा रहा है?
नहीं नहीं, पहले तो इनसे ये पूछ लीजिए कंगना रनावत को जस्टिफाई करेंगे।
देखिए, कांग्रेस के जो अनऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है, आज जो अनऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है कांग्रेस के, उनको डिफेंड करना आता नहीं, क्योंकि किम जोंग के अलावा किसी को डिफेंड कर नहीं सकते। शब्दों का उत-, उलट फेर आप जो भी कर लें, तथ्य यह है कि वहां उपस्थित सिख के, सिख बेटे को उन्होंने डराया, धमकाया, उन्होंने बताया कि भारत में उनकी कोई पोजीशन अच्छी नहीं है।
आप कंगना रनावत को डिफेंड करिए। हाँ।
और याद रखिए, अमेरिका, कनाडा में खालिस्तान के सबसे बड़े समर्थक, उनके सरकार, उनके समर्थक, वहां आपके बंदे ने वहां इतना जहर घोला है, ये सबसे कठिन बात है। और देखिए, आपको नाविका जी, कोई आपको क्षमा मानने की जरूरत नहीं है।
और यहाँ।
जो आपने सरगना कहा उसका अर्थ है सरदार और मुखिया।
मोदी जी के दौरे पर जो सिख कम्युनिटी का प्रदर्शन होता है, जरा उसको भी दिखा दिया करिए नाविका जी।
क्या आप सरदार पटेल के सरदार को आप गलत मानते हैं? क्या आप मुखिया शब्द को गलत मानते हैं? और आप जो कह रहे हैं, आरएसएस के प्रमुख ने कभी भी नहीं कहा था कि रिजर्वेशन खत्म। उन्होंने कहा था कि हर रिजर्वेशन कुछ जाति विशेष क्यों कोने में ले जाती है। आपको पता है यूपी के अंदर, बिहार के अंदर यादव ने सारे रिजर्वेशन एक साथ कर लिए थे, जिसके कारण की रिक्रूटमेंट को भी कैंसिल करना पड़ा था। ये सवाल था कि जिनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलता उनको कैसे मिले, इसके ऊपर स्टडी होनी चाहिए। आरएसएस के मुखिया ने कभी भी नहीं कहा कि रिजर्वेशन गलत है, नहीं होना चाहिए। अपने शब्द वापस लीजिए। आपको बयान मैं बताता हूं, rahul gandhi ने यह भी कहा कि संघ के लोग कहते हैं स्त्रियों को स्थान मिले, संघ के लोगों ने प्रेसिडेंट बनाई महिला, संघ के लोगों ने, अ, सबसे बड़ी फाइनेंस मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर थी महिला, संघ के सारे संगठनों के अंदर शाखा के अलावा सब जगह महिलाओं को जितना स्थान है आपके यहाँ कहीं नहीं है। आपके सारी कांग्रेस, सारे कम्युनिस्टों को मिला के जितनी महिलाएं आपके पास नहीं है, उससे ज्यादा महिलाएं संघ के संगठन में है।
नाविका जी जरा इनसे पूछ लीजिए, क्या ये इनडायरेक्टली एक्सेप्ट कर रहे हैं कि सरकार यही चलाते हैं?
तो सारे झूठ फैलाना क्या आप, और आप कह रहे हैं ना, आप देखिए, आप देखिए वहां पर कहते हैं हारा हुआ व्यक्ति कहता है, जो तीनी, तीसरी बार हारा है, वो कह रहा है कि हमारे आने के बाद में मोदी जी डर गए।
सरकार आप चलाते हैं क्या जो बड़ा सीना ठोक ठोक के कह रहे हैं कि संघ ने बनाई?
अरे भाई, ये हारा हुआ आदमी खुद को जीता बता रहा है।
देश को पहला दलित राष्ट्रपति कांग्रेस ने दिया,
विचित्र बात है कि हारा हुआ आदमी खुद को जीता बता रहा है और जो जीता उसकी नैतिक हार बता रहे हैं।
पहली दलित स्पीकर
आप कब तक सपनों में जिएंगे?
कब तक सपने में जिएंगे,
कांग्रेस ने दी।
और यही सवाल पब्लिक पूछ रही है।
कब तक मासूम एनआरआई को?
पीयूष करम्बलेकर का बिलासपुर से सवाल है, राहुल गांधी जी की पार्टी पर सिखों के नरसंहार का आरोप है, वहीं मोदी जी की पार्टी अफगानिस्तान से पवित्र गुरु ग्रंथ साहब की प्रतियों को सुरक्षित भारत वापस लाई है। अब सिख किसे सही माने, खुद बताइए। और ये ये सवाल जायज सवाल है कमलाकर त्रिपाठी जी। हमें याद है वो समय जब अफगानिस्तान में तालिबान का राज हुआ और वहां से गुरु ग्रंथ साहब की प्रतियां वापस आई थी भारत के अंदर। यहाँ वही वही मंत्री जो मंत्री और भारत भारत में भा, भाजपा के जितने लोग थे वो जाकर एयरपोर्ट से सर पर रखकर गुरु ग्रंथ साहब लेकर आए थे।
करतारपुर कॉरिडोर पे नवजोत सिंह सिद्धू को क्या कहा था ये भी बता दीजिए।
और आप कह रहे हैं इस देश में पगड़ी पहनने में, कड़ा पहनने में रुकावट है, रोक है।
देखिए, एक पुरानी कहावत है, मुख में राम बगल में छुरी, तो ये लोग वही हैं। आडंबर करने के लिए तो ये पूरे हैं, इसमें माननीय मोदी जी का कोई सानी नहीं है, लेकिन जो अंदर से जो एजेंडा चलता है ये हमेशा से पूरे समाज को बांटने के लिए रहता रहा है। जब माननीय मोदी जी से गुजरात के दंगों के बारे में पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि कुत्ते का पिल्ला भी गाड़ी के नीचे आ जाता है तो दुख होता है। तो आप ये सोचिए, इनकी मानसिकता हमारी माइनॉरिटी कम्युनिटी को लेकर के जरा भी उन उस पे कोई उनको संवेदनशीलता दिखी ही नहीं, और किस तरह का बयान देते हैं।
मैं उत्तर दे दूं नाविका जी।
और इनके तमाम, इसके पहले वीके सिंह जो मिनिस्टर थे उनका भी बयान दलित कम्युनिटी को लेकर के जो था, तो ये तो जग जाहिर है। कांग्रेस तो वो पार्टी है, अभी गौरव भाटिया जी ने स्वयं इस बात की तस्दीक कर दी कि नेहरू जी ने फुल मेजोरिटी की गवर्नमेंट होते हुए भी पांच विपक्ष के लोगों को अपनी कैबिनेट में रखा था। इतना बड़ा दिल होना चाहिए। लेकिन यहां पर हमने अपनी सरकार में यूएन डेलीगेशन में अटल बिहारी वाजपेयी को भेजा था सलमान खुर्शीद जी के साथ।
बहुत बहुत बड़ा दिल था, वो वो राष्ट्रीय सरकार थी, बड़ा दिल नहीं था, राष्ट्रीय सरकार बनी थी। लेकिन गौरव भाटिया आप जवाब दें उससे पहले Navbharat Times का ये
चलिए अच्छा नाविका जी मैं उत्तर दे दूं।
नहीं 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 नहीं, किसी गलतफहमी में मत रहिए नाविका जी, मैं 1950 की सरकार की बात कर रहा हूं।
आर्टिकल मैं जरूर फैक्ट चेक में दिखाना चाहती हूं कमलाकर त्रिपाठी को। आरक्षण के नाम पर बुद्धुओं को बढ़ावा नहीं, ये राजीव गांधी का बयान था और, और विशेष बातचीत थी Navbharat Times के साथ, और ये 1985 की बात है। और फैक्ट चेक कर रही हूं मैं कमलाकर त्रिपाठी जी, आपने कहा राजीव गांधी आरक्षण के फेवर में थे, मैं आपको Navbharat Times का पुराना अखबार दिखा रही हूं जहां ये विशेष बातचीत में उन्होंने कहा आरक्षण के नाम पर बुद्धुओं को बढ़ावा नहीं, ये राजीव गांधी के शब्द हैं। गौरव भाटिया जवाब दीजिए। और आलोक मेहता से बातचीत में यह कहा था।
नहीं तो आप आप मुझे बता दीजिए कि आप मुझे बता दीजिए कि क्या इस देश में किसी भी नाम पर मूर्खों को बढ़ावा दिया जा सकता है क्या?
अब मैं उत्तर दे दूं।
फिर मैं कह रहा हूं, बार बार
ये मुझे नहीं पता, ये मुझे
नहीं, अब ये गलत
किसी चीज को
नहीं पता,
बात है नाविका जी, मेरा समय
डिस्टॉर्ट करके
लेकिन मैं
है, मैं अपने
नैरेटिव सेट
मैं
समय का
करने की
मैं
सदुपयोग करना चाहूंगा।
कोशिश ना की जाए।
आपको मैं आपको फैक्ट दिखा सकती हूं।
ये नैरेटिव सेट करना है नाविका जी।
आप जो सवाल मुझसे पूछ रहे हैं मैं नहीं जवाब दे सकती उसका, क्योंकि इसका कोई फैक्चुअल जवाब नहीं है। गौरव भाटिया, गौरव भाटिया जी जवाब दे दे। मैं मैं किसी के कौन मूर्ख है कौन नहीं है ये मैंने कुछ नहीं कहा, मैंने आपके सामने राजीव गांधी का बयान रखा है।
धन्यवाद।
गौरव भाटिया।
नाविका जी देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने सिख समुदाय, पंजाबी समुदाय के लिए जितना किया है शायद ही किसी प्रधानमंत्री जी ने किया हो। करतारपुर साहब कॉरिडोर, आप सोचिए, एक शत्रु देश है और उसको भी स्वागत करना पड़ता है, ये हमारी ताकत है भारत की। आज आपने बताया किस तरह से अफगानिस्तान से गुरु ग्रंथ साहब जी अपने सर पर रख के हरदीप पुरी जी लाए थे, जो आप बात कर रही थी। माइनॉरिटीज कमीशन का चेयरमैन इकबाल सिंह लालपुरा एक सिख है, वरना कांग्रेस पार्टी की सरकारों में माइनॉरिटीज का मतलब ये होता है जो दूसरे सबसे बड़े बहुसंख्यक मुस्लिम है। माइनॉरिटीज का मतलब सिख, जैन, बौद्ध, पारसी नहीं होता है, क्रिश्चियन नहीं होता है। इसके साथ सारी फ्लाइट्स में कृपाण ले जा सकते हैं जो सिख अमृत चख चुके हैं। आप बताइए, ये क्या उनका सम्मान नहीं है? और मैं एक बात और आपत्ति दर्ज करता हूं, भारत के एलओपी हो लेकिन चीन से मोहब्बत करते हो, चीनी खिलौने बन गए हो। कल जो rahul gandhi ने कहा, उन्होंने कहा भारत को चीन से सीखना चाहिए, जहां लोकतंत्र है नहीं, जहां पे डिफेंस मिनिस्टर चीन का गायब हो जाता है, उगर मुसलमान गायब हो जाते हैं, जैक मा जो अलीबाबा कंपनी है उसका फाउंडर है वो गायब हो जाता है। और ये करार किया था, इस करार का तो असर नहीं है नाविका जी कि भारत के खिलाफ बोलूंगा, भारतीय सेना चीनी सेना से पिट गई बोल के भारतीय सेना का मनोबल तोड़ूंगा, और ये करार आज तक सार्वजनिक नहीं किया है और चीन से रिश्वत ली है राजीव गांधी फाउंडेशन ने। ये सरकार,
करार rahul gandhi ने किया, बेकरार देश हुआ, लेकिन लेकिन सवाल कई उठा दिए rahul gandhi ने।
जनता सब पूछ रहे हैं।
और एक सवाल नरेश चौहान का नीमराना राजस्थान से, क्या देश के खिलाफ विदेश में बयान देने से राष्ट्र की बुनियाद कमजोर नहीं होगी? और ये सवाल आज सब हिंदुस्तान के लोग पूछ रहे हैं।